इस वीडियो के अंदर हम yoga a way of life chapter के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। बच्चों सबसे पहले हम करेंगे let us do these activities before we read वाले क्वेश्चंस। ओके, तो क्वेश्चन नंबर वन है what do you know about yoga, discuss in pairs and share with the whole class. बच्चों इस क्वेश्चन के अंदर आपको बताना है कि आप योगा के बारे में क्या जानते हो। तो आप इसका आंसर लिखोगे yoga is a physical, mental and spiritual practice that originated in ancient India. It includes physical postures, breathing exercises, meditation and ethical guidelines. तो देखिए बच्चों योगा क्या है? योगा जो है वो फिजिकल मतलब शारीरिक, मेंटल मतलब मानसिक और बच्चों स्पिरिचुअल मतलब आत्मिक। ये क्या है? योगा जो है वो फिजिकल, मेंटल और स्पिरिचुअल प्रैक्टिस है जो कहाँ पर ओरिजिनेट हुई है? जो एंशिएंट इंडिया में ओरिजिनेट हुई है। ठीक है, योगा में क्या होता है? योगा के अंदर फिजिकल पोस्चर्स होते हैं, ब्रीथिंग एक्सरसाइजेज होती हैं, मतलब सांस लेने वाली एक्सरसाइजेज होती हैं। योगा के अंदर लोग मेडिटेशन करते हैं, मतलब ध्यान लगाते हैं ना, ये सब। Question number two, what is twenty first June known for, what do we do on this day. तो बच्चा आपको यहाँ ये बताना है कि ट्वेंटी फर्स्ट जून जो है वो किस चीज के लिए जाना जाता है और इस दिन हम क्या करते हैं। तो आप इसका आंसर लिखोगे twenty first June is known for International Yoga Day. We participate in yoga activities to promote awareness about yoga and its benefits. तो देखिए बच्चों इक्कीस जून को क्या मनाया जाता है? इंटरनेशनल योगा डे मनाया जाता है। इस दिन हम लोग क्या करते हैं, हम योगा की जो एक्टिविटीज होती हैं उसमें हम पार्टिसिपेट करते हैं ताकि क्या प्रमोट हो सके बच्चों। तो देखिए योगा और उसके जो बेनिफिट्स हैं उनको प्रमोट करने के लिए हम योगा की जो एक्टिविटीज होती है उसमें हम पार्टिसिपेट करते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है list as many words you know related to yoga, share them with your classmates. तो देखिए बच्चों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको योगा से रिलेटेड जो वर्ड्स हैं आपको वो लिखने हैं। तो आप लिख दो, पहले योगा ही लिख दो, meditation, flexibility, balance, wellness, pranayama, karma, yoga mat, yoga sutras, asana और बच्चों ध्याना। ओके, फिर है let us discuss. बच्चों ये जो पैराग्राफ है ना इसके अंदर ब्लैंक्स दिए गए हैं, आपको क्या करना है, ये जो ऊपर वर्ड्स दिए गए हैं इनकी हेल्प से आपको ये जो ब्लैंक्स हैं इनको आपको फिल करना है। तो देखो ये होगा yoga is a practice that not only improves physical flexibility but also improves mental health and leads to a healthy lifestyle. तो देखिए बच्चों योगा जो है वो खाली हमारी जो शारीरिक फ्लेक्सिबिलिटी होती है, मतलब जो हमारी फिजिकल फ्लेक्सिबिलिटी होती है, सिर्फ उसको ही नहीं इम्प्रूव करती, वो क्या इम्प्रूव करती है, हमारी जो मेंटल हेल्थ है वो उसको भी इम्प्रूव करती है और हमारा जो लाइफस्टाइल है, हमारा जो रहना सहना है, उसको भी वो हेल्दी बनाती है। It involves a series of asanas which increase muscular strength. तो देखिए बच्चों, योगा के अंदर आसन्स होते हैं, ठीक है, उससे क्या होता है, उससे जो हमारी मस्कुलर स्ट्रेंथ होती है, जो हमारी मसल्स की स्ट्रेंथ होती है, वो भी बढ़ती है। Practicing yoga also leads to a better body and mind balance and reduces body pain such as the lower back. तो देखिए बच्चों, जब हम योगा को प्रैक्टिस करते हैं, मतलब जब हम योगा करते हैं, तो हमारी बॉडी जो है वो अच्छी हो जाती है, बेटर हो जाती है और हमारा जो माइंड है वो भी हमारा अच्छा हो जाता है। और बच्चों क्या रहता है, हमारी बॉडी और माइंड जो है वो बैलेंस में रहता है। योगा जो है वो बॉडी पेन को भी कम करती है और जैसे बच्चों कमर में जो दर्द होता है ना, उसको भी वो ठीक करती है। Moreover the focus on breathing techniques and meditation makes the mind calm, lessens strength, sorry, lessens stress and improves the quality of sleep. तो देखिए बच्चों, जो ब्रीथिंग एक्सरसाइजेस होती हैं और जो मेडिटेशन करते हैं, उससे क्या होता है, उससे हमारा जो दिमाग होता है वो क्या हो जाता है, वो काम हो जाता है, मतलब वो शांत शांत हो जाता है। हमारा जो स्ट्रेस होता है, जो मतलब हमें फिक्र होती है, टेंशन होती है, वो हमारी कम हो जाती है। और बच्चों हमारी जो स्लीप की क्वालिटी है, मतलब हमें अच्छी नींद आती है। This helps to adopt a more positive lifestyle, और हमारा जो लाइफस्टाइल होता है वो पॉजिटिव हो जाता है, ठीक है, मतलब बहुत अच्छा हो जाता है। फिर है let us think and reflect वाले क्वेश्चंस। ओके बच्चों, तो क्वेश्चन नंबर वन है what is the aim of yoga. तो योगा का क्या एम है, योगा का क्या मकसद है। तो आप इसका आंसर लिखोगे the aim of yoga is to improve physical, mental and spiritual wellbeing for a healthy life. देखिए बच्चों, तो योगा का एम क्या है, योगा जो है वो हमारी जो बॉडी है उसकी स्ट्रेंथ को इंक्रीज करती है, मतलब हमारा जो शारीरिक जो विकास है वो होता है, हमारा मानसिक विकास होता है, और बच्चों हमारा जो स्पिरिचुअल विकास है, मतलब हमारा जो आत्मिक विकास है वो होता है, और हमारी लाइफस्टाइल जो होता है वो बहुत हेल्दी हो जाता है और हमारी जिंदगी बहुत हेल्दी होती है, ठीक है। Question number two, explain the idea of unity in yoga. आपको ये बताना है कि योगा के अंदर यूनिटी का क्या मतलब है, ठीक है। तो आप इसका आंसर लिखोगे it symbolises connection between mind and body, thought and action, harmony between human and nature. तो देखिए बच्चों, यूनिटी का क्या मतलब होता है, यूनिटी का मतलब होता है मिलना, ठीक है। अब योगा के अंदर इसका क्या मतलब है, तो देखिए योगा के अंदर यूनिटी जो है वो ये बताती है कि हमारा माइंड जो है उस माइंड और हमारी बॉडी के बीच का जो कनेक्शन है वो बताती है, ठीक है। और हमारे जो हम सोच रहे हैं फिर हम क्या एक्शन ले रहे हैं वो उसके बीच का कनेक्शन, ठीक है। और जो ह्यूमन है मतलब जो इंसान है और जो हमारा नेचर है उसके बीच का कनेक्शन। ओके बच्चों, अब, अब क्वेश्चन नंबर थर्ड है, What does the launch of the WHO M Yoga app tell us about the importance of yoga? तो देखिए बच्चों, WHO ने एक ऐप लॉन्च करी थी, कौन सी? एम योगा ऐप, ठीक है। आपको ये बताना है कि WHO ने इस ऐप को लॉन्च करके, अ, योगा की क्या इंपॉर्टेंस बताई है, ठीक है। तो आप इसका आंसर लिखोगे, the WHO launch the M Yoga app in 2021 to promote yoga globally. तो बच्चों WHO ने 2021 के अंदर एम योगा ऐप जो है उसको लॉन्च करा था ताकि योगा को पूरी दुनिया के अंदर क्या करा जाए, प्रमोट किया जाए, योगा को पूरी दुनिया को बताया जाए कि योगा से क्या-क्या फायदे हैं। It offers free videos and audio guidelines, sorry, it offers free, free videos and audio guides to help people practice yoga for better health and wellbeing. और बच्चों इस ऐप के अंदर क्या है, इस ऐप के अंदर योगा से रिलेटेड फ्री वीडियोस हैं, ऑडियोज हैं, ताकि लोग जो हैं वो उन वीडियोस को, उन ऑडियोज को सुन के योगा को प्रैक्टिस करें, योगा की प्रैक्टिस करें और उनका जो लाइफस्टाइल है वो एक बेहतर बन जाए और उनकी जिंदगी जो है वो एक हेल्दी जिंदगी बने, ठीक है। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, describe one long term effect that the practice of yoga can have on a person's qualities. आपको बच्चों एक लॉन्ग टर्म इफेक्ट बताना है। देखिए इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि मान लीजिए जैसे कोई एक आ-, इंसान है वो योगा कर रहा है, ठीक है, और वो बहुत लंबे समय से योगा कर रहा है, तो आपको ये बताना है कि उसकी पर्सन की जो क्वालिटीज हैं उसके ऊपर योगा जब वो बहुत लंबे समय से कर रहा है तो उसका क्या, मतलब उसकी क्वालिटी पे क्या असर होगा, ठीक है, लंबे समय से योगा करने पर। तो आप इसका आंसर लिखोगे, yoga develops patience, helps individuals to become calm and more mindful in their daily life. तो देखिए बच्चों, योगा क्या डेवलप करता है, योगा जो है वो इंसान के अंदर पेशेंस डेवलप करता है, मतलब किसी चीज को सहने की शक्ति डेवलप करता है, ठीक है। और लोगों को क्या बनाने में काम क-, अ, क्या बनाने का काम करता है, लोगों को शांत बनाने में उनकी हेल्प करता है, ठीक है, उनको शांत करने में हेल्प करता है और लोग जो हैं वो अपना ल-, जो काम है उसको ज्यादा सही से कर पाए, ठीक है। तो योगा जो है वो ये सब करता है। अगर हम देखें, अगर हम योगा को लंबे समय से करें तो एक टाइम आएगा कि हमारा जो स्वभाव है वो बहुत शांत हो जाएगा, हम में पेशेंस आ जाएंगे, ठीक है। और हमारा जो दिमाग है वो हमारी डेली चीजें जो होती हैं, डेली लाइफ जो है उसमें हमारा और अच्छे से लगेगा। ओके, फिर है लेट अस लर्न। बच्चों फर्स्ट क्वेश्चन का आप स्किप कर दो, इसमें अंताक्षरी खेलना है। फिर क्वेश्चन नंबर टू है, देखिए यहाँ पे जो आपको बच्चों ये सारे लेटर्स दिए गए ना, R N O G E Y और ए, आपको क्या करना है, आपको इनको यूज करते हुए डिफरेंट डिफरेंट वर्ड्स बनाने हैं। और बच्चों ये ध्यान में रहे कि हर वर्ड के अंदर ए लेटर जरूर होना चाहिए, ठीक है। तो देखो आप वर्ड्स बना दोगे, ear, earn, age, near, yarn. Okay, फिर है लेट अस लिसन। बच्चों पेज नंबर 129 पर एक ट्रांसक्रिप्ट दी गई, ठीक है, आपको उसको पढ़ना है और उसके अकॉर्डिंग आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट ट्रू हैं और कौन से फॉल्स हैं। मैंने पढ़ लिया था इसलिए मैं आपको डायरेक्ट ट्रू फॉल्स बता रही हूँ, आप पहले पढ़ेंगे और फिर करेंगे, ठीक है। फर्स्ट है the girl sees people at the park doing breathing exercises. हाँ बच्चों, वो जो लड़की थी उसने जो लोग थे उनको पार्क के अंदर ब्रीथिंग एक्सरसाइज करते हुए देखा था, तो आप लिख दोगे ट्रू। फिर है her grandfather began practising yoga 16 years ago. उसके जो दादाजी हैं उन्होंने 16 साल पहले योगा करनी शुरू करी थी। नहीं बच्चों, ये स्टेटमेंट फॉल्स है, ठीक है, उन्होंने और पहले से करी थी। फिर है the girl practice some easy yoga exercises with her grandfather. हाँ ये स्टेटमेंट ट्रू है, बच्ची जो है वो अपने दादाजी के साथ इजी इजी योगा की एक्सरसाइजेज जो थी उनको करती थी। फिर है the girl practices breathing exercises to relax. हाँ बच्चों, वो ब्रीथिंग एक्सरसाइज भी करती थी रिलैक्स करने के लिए। फिर है her grandfather is fit even though he has untimely meals. तो बच्चों ये स्टेटमेंट फॉल्स है। जब हम मतलब बिना वक्त का खाना खाते हैं, मतलब जब वक्त नहीं होता खाने का, अगर हम उस, उस टाइम पर खाना खाते ही रहेंगे तो बच्चों हमारी बॉडी जो है वो फिट नहीं होगी, है ना। तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है। फिर है her grandfather's regular yoga practice has kept him strong. हाँ बच्चों, उसके जो दादाजी थे वो हमेशा योगा करते थे, है ना, तो उसकी वजह से वो स्ट्रांग थे, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है। फिर है the girl wishes to learn asanas over the weekend. लड़की जो है वो सिर्फ छुट्टी के टाइम पे, मतलब जो सैटरडे संडे का दिन होता है, सिर्फ उसमें ही जो आसन होते हैं उनको सीखना चाहती थी। बच्चों स्टेटमेंट फॉल्स है, ठीक है। अब हम करेंगे लेट अस राइट। बच्चों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको एक पैराग्राफ लिखना है। किसके बारे में? योगा के बेनिफिट्स के बारे में आपको पैराग्राफ लिखना है। आपको यहाँ पे सपोर्टिंग आइडियाज भी दिए गए हैं कि आप किन किन लाइंस को किस किस तरीके से यूज कर सकते हो। फिर आपको ये, ये भी आइडिया दिया गया है कि आप कैसे कंक्लूड करोगे, ठीक है। आपको कंक्लूडिंग लाइन भी दी गई है। तो बच्चों इसको यूज करते हुए, इन आइडियाज को यूज करते हुए हम पैराग्राफ लिखेंगे। तो देखिए पैराग्राफ हम लिख रहे हैं, Yoga is a physical, mental and spiritual practice that originated in ancient India. तो बच्चों योगा क्या है? वो एक फिजिकल, मेंटल और स्पिरिचुअल प्रैक्टिस है जो एंशिएंट इंडिया में ओरिजिनेट हुई थी। One benefit of yoga that interest me is its ability to reduce stress and anxiety. तो बच्चों देखिए योगा के तो बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, लेकिन एक बेनिफिट जिसमें मुझे ज़्यादा इंटरेस्ट आया था, जो मुझे ज़्यादा पसंद आया था, वो ये था कि योगा करने से स्ट्रेस जो है और जो एंजाइटी है वो बच्चों क्या जाती है, वो कम हो जाती है और एक टाइम पे वो खत्म ही हो जाती है। Practicing yoga can help people improve their health and strength. तो बच्चों योगा को जब हम प्रैक्टिस करते हैं, जब हम योगा करते हैं तो हमारी जो हेल्थ है वो इम्प्रूव होती है और हमें ताकत आती है। स्ट्रेंथ मतलब ताकत। A popular yoga pose is downward facing dog because it helps to lengthen the spine and strengthen the arms and legs. तो देखिए बच्चों एक योगा का जो आ, आ, क्या कहते हैं बहुत ही पॉपुलर पोज है वो कौन सा है? वो है डाउनवर्ड फेसिंग डॉग। क्यों? क्योंकि ये क्या करते हैं, ये हमारी जो बच्चों स्पाइन है ना, जो रीढ़ होती है, रीढ़ की जो हड्डी होती है, उसको ये क्या करते हैं, लंबा करता है, ठीक है, लेंथ कर, लेंथन करता है। और हमारी जो आर्म्स हैं, हमारी जो लेग्स हैं, उनको क्या करते हैं बच्चों, उनमें उनको ताकत पहुंचाती है, ठीक है। फिर है yoga is not just physical exercise, it also promotes mental and emotional health. बच्चों योगा जो है ना वो खाली फिजिकल एक्सरसाइज नहीं है, योगा करने से हमारी क्या है, मेंटल और इमोशनल हेल्थ दोनों ही सही रहती हैं, ठीक है। फिर है finally yoga can be a great way to connect with oneself and find inner peace. बच्चों देखो योगा करने से क्या होता है कि हम जो हैं वो हम खुद से कनेक्ट हो जाते हैं और हमें क्या मिल जाती है बच्चों, हमें हमारे अंदर में क्या मिल जाती है, हमें अंदर से हमें शांति मिल जाती है योगा करने से, ठीक है। अब हम करेंगे लेट अस एक्सप्लोर। बच्चों क्वेश्चन नंबर टू के अंदर आपको दो आसनास के बेनिफिट्स के बारे में लिखना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम लिखेंगे माउंटेन पोज के बेनिफिट्स। तो फर्स्ट बेनिफिट तो यही है, strengthens legs and ankles. Mountain pose करने से क्या होता है कि हमारे जो लेग्स और एंकल्स है उनमें क्या आती है बच्चों, ताकत आती है। Calms mind and reduce stress, हमारा दिमाग जो है वो शांत हो जाता है और जो स्ट्रेस होते हैं, जो हमें टेंशन वगैरह होती है वो भी कम हो जाती है। फिर है बच्चों सेकंड आप आसना लिखोगे डाउनवर्ड फेसिंग डॉग। ओके, इसके बेनिफिट्स होंगे स्ट्रेंथन्स आर्म्स एंड लेग्स। बच्चों ये भी हमारे जो आर्म्स और लेग्स होती है उसको स्ट्रेंथन करता है, ठीक है। इम्प्रूव्स डाइजेशन एंड सर्कुलेशन, हमारी जो पाचन क्रिया होती है उसको इम्प्रूव करता है और हमारा जो बच्चों ब्लड सर्कुलेशन है हमारी पूरी बॉडी के अंदर जो ब्लड जो है जो सर्कुलेट कर रहा है उसको भी ये जो आसन है उसको भी ये इम्प्रूव करता है उस चीज को। ओके बच्चों, बस आपके इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट होते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी और पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बच्चों बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए।